नमस्कार, मैं हूं पी के वैद्य। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी लोगों का। हकीम वैदराज और जर्राह चिकित्सक सावधान हो जाएं, क्योंकि आप लोगों का रजिस्ट्रेशन नहीं है। छापा मार कार्यवाही जो है शुरू कर दिया गया है। अभी तक आप लोगों के ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा था, लेकिन अब जो है छापामार कार्यवाही शुरू हो गया है। तो आप लोगों के लिए छापामार कार्यवाही जो शुरू किया गया है, इसमें तमाम लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि ये हकीम वैद्य जर्राह जो चिकित्सक होते हैं, ये कैप्सूल में जो है दर्द की दवा और तमाम प्रकार के जो है दवाइयों को, एलोपैथी दवा को जो है पाउडर करके जो है बेच रहे हैं। इसलिए जो है सरकार की मंशा बनी कि लोग का नज़र आप लोगों के ऊपर भी पहुंच गया है और सरकार जो है ऐसे लोगों को पकड़ के जो है उनको जेल में डालने की कार्रवाई शुरू कर दिया गया है। इसके लिए हर ज़िले में जो आयुर्वेदिक यूनानी चिकित्सा अधिकारी होते हैं उनको तैनात किया गया है कि आप हकीम वैदराज और जर्राह चिकित्सक जो काफ़ी समय से दवा करते आ रहे हैं और कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, कोई डिग्री डिप्लोमा नहीं है, तो उनको पकड़ के जेल में डालो, क्योंकि ये लोगों के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो आप लोग इस कार्यवाही से अगर बचना चाहते हैं तो मैं आप लोगों को बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा हूँ। इस महत्वपूर्ण जानकारी को आप अगर ध्यान में रखते हैं और बताए गए मार्ग का अनुसरण करते हैं तो आपके ऊपर कोई कार्यवाही नहीं होगी, ये आप जान लीजिए। रजिस्ट्रेशन कहाँ से करना है पूरी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा। तो रजिस्ट्रेशन आपका जो है आपके लखनऊ में, अगर आप लखनऊ के हैं तो आपका लखनऊ में होगा। अलग अलग जगह के अलग अलग मतलब राज्य में अलग अलग जगह उसकी व्यवस्था बनाई जाती है। जिस ज़िले में आप रहते हैं वहाँ भी आपका रजिस्ट्रेशन होता है। आपका रजिस्ट्रेशन जो है आयुर्वेदिक यूनानी चिकित्सा अधिकारी कार्यालय में भी होता है, वहाँ से भी आप अपना रजिस्ट्रेशन करा के जो है अपनी प्रोसेस को कंटिन्यू जारी रख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको कैसे करना है, क्या करना है, उसके लिए आपको भारत सरकार के द्वारा जो एक कोर्स चलाया जाता है जिसका नाम है DAP diploma in Ayurvedic pharmacy. तो डिप्लोमा इन आयुर्वेदिक फार्मेसी अगर आप उसमें अपना एडमिशन करा लेते हैं, दो साल का डिप्लोमा होता है और इसमें आपको तीन महीने की जो है अप्रेंटिस कराई जाती है हॉस्पिटल्स में, और आपको जो है पैंतालीस दिन आपका हॉस्पिटल में ट्रेनिंग होता है और पैंतालीस दिन होता है आपका जो है आयुर्वेदिक दवा मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स में। तो इस तरह से जो है आपका ये DAP Diploma हो जाता है। उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाता है भारत सरकार के जो है तहत रजिस्ट्रेशन हो जाता है। तो इस रजिस्ट्रेशन में आप अपना जो है रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो आपको कोई भी जो है अधिकारी टच नहीं कर सकता है। तो अगर आप लोग अभी तक नहीं किए हैं और डीएपी कोर्स करके अपना जो है भविष्य सुनिश्चित करना चाहते हैं, क्योंकि सरकार की नज़र आप पूर्ण रूपेण आपके ऊपर जो है हो गई है, तो इसके लिए आपको कहीं घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपका पूरा समाधान हमारे द्वारा किया जाएगा। आप हमारे ऊपर विश्वास करके जो है अगर आप हमसे जुड़ के जो है अपना ये डीएपी कोर्स करना चाहते हैं, जिसमें आपको सारी सुविधाएं दी जाएंगी, आपको कोई समस्या नहीं होगी, आपका रजिस्ट्रेशन भी करा दिया जाएगा, सारी प्रोसेस होगी। और अभी के लिए तत्काल में अगर आप रजिस्ट्रेशन ले लेते हैं तो आपके पास जो आई कार्ड मिल जाएगा कॉलेज की तरफ से, उससे भी आप दिखा सकते हैं कि सर मैं जो है अनट्रेंड नहीं हूँ, ट्रेनिंग ले रहा हूँ, हमें थोड़ा सा मौका दीजिए जिससे हम जो है अपना डिप्लोमा कोर्स कंप्लीट कर लें। तो इस तरह से आप अपने आप को सिक्योर कर सकते हैं और तीन दो साल पूरा होने के बाद में आप जो है भारत सरकार में रजिस्टर्ड हो जाएंगे, आपको कभी भी ऐसी भविष्य में समस्या नहीं होगी। तो इसके लिए आपको क्या करना हो, इसके लिए आपको ये फ़ोन नंबर जो मैं दे रहा हूँ, इस फ़ोन नंबर पे आपको अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर, सारी चीज़ें जो है व्हाट्सअप करना है, क्योंकि फ़ोन नहीं करना है, फ़ोन रिसीव नहीं हो पाता है, फ़ोन हज़ारों की संख्या में डेली आते हैं, बहुत सारे काम होते हैं, फ़ोन नहीं रिसीव हो पाएगा। लेकिन आप इस पर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, अपना नाम, मोबाइल नंबर, सारी चीज़ें इस पर, और आप अपना जो है पेमेंट वगैरह भी पेड करके जो है रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आपका रजिस्ट्रेशन का मतलब ये है कि आपका एडमिशन करा दिया जाएगा कॉलेज में, आपको आपका रजिस्ट्रेशन करा के आपका आई कार्ड आपको भेज दिया जाएगा। लेकिन उसमें आपको हाई स्कूल इंटरमीडिएट के सर्टिफिकेट्स, मार्कशीट जो है देना होगा। मिनिमम क्वालिफिकेशन हाई इंटरमीडिएट रखा गया है, तो इंटरमीडिएट जो लोग बायोलॉजी ग्रुप से पढ़ाई किए हैं उन्हीं का एडमिशन होगा, बाकी लोगों का एडमिशन नहीं होगा। अगर आपको कोई लोग बताते हैं, कई लोग गुमराह करते हैं कि आपने इंटरमीडिएट आर्ट साइड से किया है, एग्रीकल्चर से किया है, या तमाम प्रकार का बीकॉम वो आप जैसे हो होता है, जैसे बीकॉम करते हैं बच्चे, जैसे क्या कहा जाता है उनको, मतलब कॉमर्स की पढ़ाई किए हैं, तो ऐसे लोगों का जो है इसमें एडमिशन नहीं होगा। अगर आप इंटरमीडिएट में मैथ या बायोलॉजी से पढ़ाई किए हैं तो आपका इसमें एडमिशन हो जाएगा, या आप स्वयं नहीं किए हैं तो आपके घर में आपके बेटे आपकी बेटियां अगर की हैं तो आप उनके नाम से भी एडमिशन लेके जो है और अपना जो है रजिस्ट्रेशन करा के अपनी जो है सारी चीज़ों को मजबूत कर सकते हैं, अपना दवा खाना जो है कंटिन्यू चला सकते हैं। तो देर न कीजिए, फटाफट आप इस नंबर पे जो है अगर आपको ऐसा प्रॉब्लम आ रही है, अगर आप अपने आप को सिक्योर करना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप संपर्क कर लीजिए, व्हाट्सअप कर लीजिए और आपको जो है सारी चीज़ें इस पे जो है अवेलेबल रहेंगी। तो आप फटाफट इस पर डायल कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपको हमारे द्वारा जो जानकारी दी जा रही है हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक दी जा रही है और विगत कई सालों से लगातार मैं आयुर्वेद की प्रैक्टिस करने वाले आयुर्वेद के तमाम लगभग हज़ारों लोगों का मैंने रजिस्ट्रेशन करवा दिया है और हज़ारों लोगों की डिग्री डिप्लोमा कोर्स उनको करवा के उनको जो है सिक्योर कर दिया गया है। लेकिन अगर आप अभी तक आप नहीं कर पाए हैं, आप किसी कारणवश वंचित हैं, तो आप इस पर संपर्क कर लीजिए। अभी भी समय है, समय रहते आप सचेत हो जाएंगे तो आपको भविष्य में समस्या नहीं होगी। इसमें ज़्यादा आपका कोई पैसा वैसा नहीं लगेगा, बस आपको रजिस्ट्रेशन और पैसा आपका जो कॉलेज का फ़ीस होता है वही लगेगा। मिनिमम आपकी फ़ीस लिया जाता है और बहुत से कॉलेज जो है अदर चार्ज भी लेते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। जो आपको सभी बच्चों का चार्ज है वही चार्ज आपको लिया जाएगा, जो भारत सरकार के द्वारा निर्धारित फ़ीस है वही लिया जाएगा। और आपके जो कॉलेज होंगे भारत सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट पे रजिस्टर्ड कॉलेज होंगे, आप इसे ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं, सारी चीज़ें होंगी और कोई दिक्कत नहीं है। आप इसको करिए, निश्चिंत हो जाइए, अपनी डिग्री डिप्लोमा ले लीजिए, नहीं तो भविष्य में तमाम प्रकार की समस्याओं के आप शिकार हो जाएंगे। बाई the way आपसे किसी प्रकार की समस्या हो जाती है, कोई मरीज आपसे डिस्टर्ब हो जाता है या किसी मरीज को दवा रिएक्शन कर देती है तो आपको जेल जाना पड़ेगा। आप जेल जाएंगे, जेल की रोटी खाएंगे, जमानत नहीं होगी, ये भी आप जान लीजिए। तो इससे बचने के लिए आप DAP कोर्स आपके लिए सुरक्षित है, सेफ है, भारत सरकार के द्वारा रजिस्टर्ड है, भारत सरकार की इसकी आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर दिया जाएगा। तो इस तरह से आप इसको करके अपना आप भविष्य सुनिश्चित कर सकते हैं। और आपको कोई समस्या हो तो आप हमको जो है व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। तो यही थी जानकारी। आपको जानकारी अच्छी लगी है तो आप अपने मित्रों को भी शेयर कर दीजिएगा। मिलता हूँ पुनः एक नए वीडियो में, तब तक आप लोग अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। सभी को राम राम, धन्यवाद।